आज की रेसिपी खास बच्चों की पसंद की रेसिपी लेकर आई हूँ। ये है अनार से बनने वाली jelly, जो घर की ही चीज़ों से बहुत ही कम समय में बनाकर बताने वाली हूँ। हेलो फ्रेंड, मैं हूँ ज्योति और मेरे चैनल Jyoti kitchenhindi में आपका स्वागत है। अनार की jelly बनाने के लिए यहाँ लगभग पाँच सौ ग्राम अनार को अच्छी तरह से छिलके हटाकर अनार के दाने निकाल लेंगे। अभी इसे जार में डालेंगे और चार से पाँच सेकंड के लिए बस इसे ग्राइंड करना है। आप देख सकते हैं इस तरह से हमें ग्राइंड करना है। अभी क्या करेंगे, एक छन्नी की मदद से इसे हम छान लेंगे। बहुत ही कम समय में ये jelly बनकर तैयार होने वाली है और बच्चों को तो बहुत पसंद आने वाली है। तो अभी हम क्या करेंगे, इस तरह से छान लेंगे, चम्मच की मदद से दबाते हुए अच्छी तरह से इसे जूस निकाल लें। अभी क्या करेंगे, इसे हम जूस को नाप लेंगे, जिससे हमें एक अंदाज मिल जाएगा कि हमारे पास जूस कितना है। तो दाने के ऊपर डिपेंड करता है कि हमारा जूस कितना निकलेगा। हमारे पास अभी एक कप जूस है। अभी क्या करेंगे, अभी एक चाशनी बनाएंगे। एक कप चीनी, एक कप पानी। यहाँ बस चाशनी नहीं बनाना, बस चीनी पानी को एक उबाल लाना है। तो जब तक ये उबाल आ रहा है तब तक उधर जूस देख लेते हैं। जो मैंने अभी जूस तैयार किया था उसमें क्या करना है, अभी चार चम्मच के लगभग हम कॉर्नफ्लोर डालेंगे। जो हमारा रेगुलर यूज खाने वाला जो चम्मच होता है उसी से लेंगे चार चम्मच और इसे अच्छी तरह से हमें मिक्स करना है। कॉर्नफ्लोर मिक्स होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, तो इसे अच्छी तरह से मिक्स कर ले जिससे हमारे गुठलियाँ ना रहे। इसे थोड़ा सा कलरफुल बनाने के लिए मैं यहाँ पे एक पिंच के लगभग फूड कलर यूज कर रही हूँ, ऑरेंज कलर। इसे भी हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। आप देख सकते हैं हमारा इधर उबाल भी अच्छी तरह से आ गया चीनी का। अभी वो चाशनी को हमें पूरी तरह से ठंडा करना है। जब तक वो ठंडा हो रहा है तब तक इधर एक थाली को ग्रीस कर लेते हैं। मैंने यहाँ पर थोड़ी सा घी का यूज किया था, इसे थाली को अच्छी तरह से ग्रीस कर लिया। यहाँ मेरा चाशनी भी ठंडा हो गया। वापस से इसे जूस और कॉर्नफ्लोर को मिक्स करेंगे, क्योंकि कॉर्नफ्लोर बहुत ही जल्दी से ये चिप तले में चिपक जाता है। तो इसे मिक्स करने के बाद वापस इसे थोड़ा थोड़ा करके डाल देंगे चाशनी में और इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। जब अनार कॉर्नफ्लोर का घोल चाशनी में डाल रहे हो तो ध्यान रखें गैस को बंद रखना है। जब अच्छी तरह से लगे कि आपने मिक्स कर लिया तो गैस को ऑन करेंगे और इसे कंटिन्यू चलाते रहेंगे। आप देख सकते हैं कुछ ही मिनट में आपका गाढ़ा होना शुरू हो जाएगा। तो इस तरह से हमें कंटिन्यू चलाते रहना है। ध्यान रखिए बीच में रोकना नहीं है, नहीं तो आपके बीच में लम्स पड़ जाएंगे। कॉर्नफ्लोर बहुत जल्दी तले में चिपकना शुरू हो जाता है, तो ध्यान रखिए इसे कंटिन्यू हमें चलाना है। बहुत ही कम समय में ये आपका गाढ़ा होना शुरू हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं हमारा पाँच से छह मिनट यहाँ लग गया था और ये हमारा बहुत ही थिक होना शुरू हो गया। आप देख सकते हैं बीच बीच में बुलबुला सा निकलने लगेगा, तो समझ लीजिए कि आपका ये jelly ऑलमोस्ट बनकर तैयार होने वाली है। आप देख सकते हैं हमारा तले में भी बहुत आसानी से ये छोड़ रहा है। तो इस तरह से गाढ़ा हो जाए तो अभी हम क्या करेंगे, आधे चम्मच के लगभग घी डालेंगे और इसे भी अच्छी तरह से उसे मिक्स कर देंगे। आप अगर फुल फ्लेम पे रखेंगे और इस तरह से अगर बबल्स आने लगे, चेक करने का ये बेस्ट तरीका है, तो आप समझ लीजिए कि आपका jelly बनकर तैयार हो गया।
अभी क्या करेंगे, फटाफट से हम वो जो ग्रीस किया हुआ थाली था उसी में हम इसे ट्रांसफर कर देंगे और इस तरह से हाथों से दबाते हुए अच्छी तरह से फैला लेंगे चारों तरफ, जिसे एक एक सार हो सके। और इसे हम आधे घंटे के लिए छोड़ देंगे ठंडा होने के लिए। जब पूरी तरह से ठंडा हो जाए तो इस तरह से आप चेक करके देख लें कि हट रहा हो तो आप जिस शेप में रखना पसंद करते हो उस शेप में आप इसे काट लें। मनपसंद का साइज मैंने यहाँ पे स्क्वायर में रखा है और आप देख सकते हैं एकदम मस्त jelly बनकर तैयार हो गया। बहुत ही कम समय में बहुत ही फटाफट बहुत सारा jelly बनकर तैयार हो जाता है। तो एक बार इस तरह से बनाकर जरूर देखिएगा। आप चाहे तो इसी तरह से खा सकते हैं, नहीं तो इसे और भी अच्छा देखने के लिए मैंने यहाँ पे नारियल का भूरा लिया है। आप इसे इसमें थोड़ा सा हल्का सा कोट कर दे, इससे क्या होगा, थोड़ा सा देखने से भी मार्केट टाइप का jelly लगेगा और खाने से भी थोड़ा टेस्ट बढ़ ही जाता है। तो इस तरह से बनाइए और अपने बच्चों को खिलाइए। मार्केट से जो आप jelly लाते हैं उससे कई गुना ज़्यादा ये बहुत अच्छा और हेल्दी भी है। I hope आपको ये आज की अनार की jelly की रेसिपी अच्छी लगी हो। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो एक बार मेरी वीडियो को लाइक करें और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलती हूँ एक नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए take care and bye bye.